Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा tasty yummy mouth watering kaju mathri की रेसिपी को शेयर करूंगी। ये मठरी खाने में थोड़ी सी तीखी और चटपटी होती है और बनाने में बेहद ही आसान है। तो आइए देखते हैं मुंह में पानी ला देने वाली इस तीखी और चटपटी kaju mathri को आज हम कैसे बनाएंगे। kaju mathri बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम गेहूं का आटा ले रखा है। गेहूं का आटा यहाँ पर हेल्दी ऑप्शन है, इसकी जगह पर आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम ये मिक्सिंग बाउल लेंगे, इसमें हम आटे को डाल देंगे। आटे को हमने छन्नी से पहले ही छान लिया था, आप इसे छान करके तभी मठरी बनाने के लिए इस्तेमाल करिएगा। वन टीस्पून अजवाइन डाल देंगे फ्लेवर के लिए। अजवाइन को हम हाथों से क्रश करके डालेंगे, इससे अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। One teaspoon red chilli powder डाल देंगे। वन टीस्पून टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। पाँच बड़े चम्मच मोयम डाल देंगे। आप घी या तेल किसी का भी मोयम दे सकते हैं, हम यहाँ पर घी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हम सारी चीज़ों को आटे के साथ में अच्छे से मिला लेंगे। हमने आटे में सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। जब इसे मुट्ठी में बांध रहे हैं तो ये अच्छे से बंध जा रहा है। It means मोयम परफेक्ट है। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डालते हुए हम इसका एक सेमी डो तैयार कर लेंगे। हमें आटे को बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं गूंथना है और लूज़ भी नहीं गूंथना है, हमें इसका एक सेमी डो तैयार करना है। और ये लीजिए, आटे को हमने अच्छे से गूंथ लिया है। अब इसे हम ढककर रख देते हैं पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए। फिर उसके बाद हम इसकी मठरी बनाएंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आटा अच्छे से रेस्ट कर चुका है। इसे मसलते हुए हाथों से एक बार फिर से गूंथ लेंगे, फिर हम इसकी मठरी बनाएंगे। अब हम आटे की एक लोई लेंगे बड़ी सी और इसे हम गोल कर लेंगे। चौके पर रख करके इसे हम बेलन की हेल्प से रोटी की तरह गोल बेल लेंगे। इसे बेलने में कोई परेशानी नहीं होगी क्योंकि हमने यहाँ पर मोयम का इस्तेमाल किया है। फिर भी अगर आपको परेशानी हो रही हो तो थोड़ा सा आप सूखा आटा यहाँ पर छिड़क सकते हैं। और ये हमने इसे रोटी की तरह गोल बेल लिया है। इसकी मोटाई आप देखिए, हमने इसे इतना मोटा रखा है, इससे ज़्यादा इसे हम पतला नहीं करेंगे, नहीं तो मठरी अच्छे से नहीं बन पाएगी। अब हम इस तरह का एक ढक्कन लेंगे और इससे हम मठरी को काट लेंगे। इस तरह का ढक्कन आसानी से घर में मिल जाता है। इसी तरह से हम सारी मठरी को काट करके तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, बहुत ही अच्छे से मठरी हमारी बनके तैयार हो रही है, एकदम काजू की शेप में देखिए कट रही है। ये मठरी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार होती है और बनाने में बेहद ही आसान है। हमने इस वीडियो में आपको बहुत ही इजी तरीका बताया इस kaju mathri को बनाने का। हमने कुछ मठरी को यहाँ पर काट लिया है और ये जो एक्स्ट्रा डो निकला है इसकी हम फिर से मठरी बना लेंगे। इसी तरह से हम सारी मठरी को बना के तैयार कर लेंगे।
और ये लीजिए, हमने सारी मठरी को बना के तैयार कर लिया है। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। मठरी को फ्राई करने के लिए हमने पहले से ही तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल को हमने मध्यम आंच में गर्म किया है। आप बहुत ज़्यादा गर्म तेल में मठरी को मत फ्राई करिएगा, नहीं तो तेल में जाते ही मठरी लाल हो जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी, तब ये खाने में अच्छी नहीं आएगी। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे अलटते पलटते हुए। होली का त्यौहार पास आ गया, ऐसे में घर में पकवान बनने तो लाजमी है और मठरी एक ऐसा नाश्ता है कि आप इसे पहले से बना कर रख लीजिए किसी भी एयरटाइट कंटेनर में। जब भी घर में गेस्ट आए या फिर जब भी आपका इसे खाने का मन करे तो आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। अगर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तब भी आप इसे बना कर रख सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब होती है और ये kaju mathri में बहुत ही बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसे कढ़ाई से अलग कर लेंगे। इसे हम एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो सोख हो जाए और सेम प्रोसेस से हम बाकी की मठरी को भी फ्राई कर लेंगे। मठरी को हम बिल्कुल भी जल्दीबाजी में हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो मठरी पर चित्तियाँ पड़ जाएँगी और अंदर से ये कच्ची रह जाएँगी तो खाने में अच्छी नहीं आएँगी। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर अलटते पलटते हुए गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। मैं आपके साथ होली के लिए कई तरह की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, उनका लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और ये हमारी लास्ट बैच की kaju mathri भी फ्राई हो चुकी है, बढ़िया गोल्डन कलर इसमें आ गया है। इसे भी हम कढ़ाई से अलग कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इस मठरी को ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आएगी, पर इसको और भी सुपर टेस्टी और तीखा और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। हम इसमें दो चम्मच डालेंगे रेड चिली पाउडर इसको तीखा बनाने के लिए, और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला। आप यहाँ पर चाट मसाले की जगह पर ड्राई मैंगो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चाट मसाले को हम कम ही डालेंगे क्योंकि मठरी में पहले से नमक पड़ा हुआ है और चाट मसाले में भी नमक होता है, इसलिए हमें चाट मसाले की क्वांटिटी को कम रखना है। अब हम मसाले को अच्छे से मिला लेंगे मठरी के साथ में। हमने सारे मसालों को मठरी के साथ में अच्छे से मिला लिया है। अब हम इनकी प्लेटिंग कर लेंगे और ये तीखी चटपटी kaju mathri बनके तैयार है खाने के लिए। इस होली पर आप इस kaju mathri को घर में ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको इस kaju mathri को बनाने में कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके अपनी समस्या का समाधान कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हों तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर subscribe करिएगा और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए पास ही में बने Bell icon को भी प्रेस करिएगा।
और अपने एक्सपीरियंस नीचे हमारे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.